जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Amin ji from BTH brother. तो दोस्तों, इसमें हम लोग यह छठा लेक्चर है। इससे पहले पांच लेक्चर हो चुका है। हर लेक्चर में पचास पचास क्वेश्चन कराया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें भी पचास क्वेश्चन कराया जाएगा। तो यह छठा लेक्चर है जो बी ए पार्ट वन है, जो हिंदी सब्सिडी का एग्जाम में होने वाला है, उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें हम कराएंगे। तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तो चल चलिए क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, एकांकी रचनाओं का प्रारंभ किस युग से हुआ है? तो यह जो हुआ था भारतेंदु युग से हुआ था। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो इम्पोर्टेंट हम क्वेश्चन कराए हैं उससे बाहर कहीं से क्वेश्चन नहीं आएगा, आप लोग उसको भी पूरा तरह के इससे पहले पांच लेक्चर हो चुका है, उसको इसका डिस्क्रिप्शन या प्ले लिस्ट में जरूर देखिएगा। सब में पचास पचास क्वेश्चन है, यानी छः पच्चीस तीस, यानी तीन सौ क्वेश्चन हो गया है। यह पचास और एक और लेकर आएंगे पचास, यानी चार सौ क्वेश्चन आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा देंगे। अब बताइए चार सौ क्वेश्चन से बाहर किधर जाएगा क्वेश्चन। दो नंबर देखिए कह रहा है, विषयों के आधार पर एकांकी के कितने भेद किए गए हैं? तो विषयों के आधार पर जो है एकांकी के आठ भेद किए गए हैं। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। तीन नंबर देखिए कह रहा है, सीमा रेखा एकांकी किसकी है? तो देखिए दोस्तों, सीमा रेखा जो है क्या है, इस तरह क्वेश्चन में पूछ सकता है कि सीमा रेखा क्या है, एकांकी है, कविता है, कहानी है या और कुछ, तो क्या होगा, तो एकांकी आप लोग टिक कीजिएगा। सीमा रेखा क्या है, एकांकी है या किसके द्वारा लिखा गया है, तो विष्णु प्रभाकर द्वारा। करेक्ट आंसर टी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चार नंबर देखिए कह रहा है, निम्न में से एकांकी होता है। तो एकांकी जो होता है दोस्तों, यह द्रय दृश्य काव्य होता है, यानी करेक्ट आंसर चार का आपका डी हो जाएगा। पांच नंबर देखिए कह रहा है, बादल की मृत्यु एकांकी का रचनाकार कब है हुआ था? यानी रचनाकार जो पूछ रहा है इसमें बादल की मृत्यु एकांकी है। बादल की मृत्यु क्या है, यह एकांकी है। क्वेश्चन इस तरह भी पूछ सकता है कि बादल के मृत्यु जो है क्या है, एकांकी, कविता या कुछ नहीं, तो क्या होगा, एकांकी होगा। तो इसके रचना काल कब था, तो उन्नीस सौ तीस में इसकी रचना हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए छः नंबर कह रहा है, शिल्प विधान की दृष्टि से एकांकी के कितने तत्व माने गए हैं? तो यहाँ पर दृष्टि होगा देखिए, तो कितने एकांकी के तत्व माने गए हैं, तो सात एकांकी के तत्व माने गए हैं। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। सात नंबर देखिए कह रहा है, छायावादोत्तर युग के एकांकीकार कौन है? तो छायावादोत्तर युग के एकांकीकार जो है डॉक्टर लक्ष्मी नारायण सिंह है, यानी करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आठ नंबर देखिए, कबूतर खाना किसकी एकांकी है? यानी कबूतर खाना जो है यह क्या है? एकांकी है। कबूतरखाना क्या है यह भी ध्यान में रखिएगा, क्या है? एकांकी है। यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो जगदीश चंद्र माथुर द्वारा लिखा गया है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए नौ, निम्नलिखित में से हिंदी के प्रमुख एकांकीकार कौन है? तो यहाँ पर प्रमुख एकांकीकार पूछ रहा है तो उपेंद्र नाथ अशोक हैं। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर देखिए कह रहा है एक घुंट एकांकीकार का रचना काल क्या है? देखिए दोस्तों इसको भी ध्यान, एक घुंट क्या है? यह एकांकी है। तो एक घुंट एकांकीकार के रचना काल कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस था, यानी उन्नीस सौ उनतीस में इसकी रचना हुई थी। अगला क्वेश्चन ग्यारह देखिए कह रहा है हिंदी का प्रथम एकांकी किसे माना जाता है? तो हिंदी का जो है प्रथम एकांकी जो है एक घूंट को माना जाता है। एक घूंट जो है यह एकांकी है, यह प्रथम एकांकी इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन बारह कह रहा है हिंदी एकांकी का जनक किसे माना जाता है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है हिंदी एकांकी का जनक। बारह नंबर देखिए, बारह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तेरह को आ रहा है मातृ मंदिर किसकी एकांकी है? तो मातृ मंदिर जो है हरिकृष्ण प्रेमी की एकांकी है। देखिए मातृ मंदिर क्या है? एकांकी है। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, इसमें हरिकृष्ण द्वारा लिखा गया था। चौदह देखिए कह रहा है संकलत्र संकलत्रय क्या है? तो संकलत्रय जो है समय स्थान कार्य है, यानी चौदह का पर डी हो जाएगा। पंद्रह नंबर देखिए कह रहा है भोर का तारा एकांकी किसकी है? तो भोर का तारा यह तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है, इसको यह क्या है? एकांकी है। तो भोर का तारा जो है एकांकी किसकी है? तो यह जगदीश चंद्र माथुर की है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। सोलह नंबर देखिए कह रहा है एकांकी में सुधार अनिवार्यतः होता है। तो क्या एकांकी में एकांकी में सुधार होता है? तो नहीं, हाँ, कभी नहीं, या कोई इनमें से कोई नहीं। तो जी हाँ, एकांकी में जो है सुधार किया जाता है। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सत्रह देखिए करा है नदी प्यासी थी एकांकी किसकी है? तो धर्मवीर भारती की है। नदी प्यासी थी क्या है? यह एक प्रकार की एकांकी है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया है। अट्ठारह देखिए कह रहा है दीपदान किस विधा की रचना है? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आ ही गया, दीपदान जो है क्या है? यह एकांकी है। तो दीपदान जो है किस विधा की रचना है? एकांकी है। इस तरह क्वेश्चन पूछता है दोस्तों और पूछेगा, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। उन्नीस देखिए, हिंदी में आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो यह तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, जो क्वेश्चन इससे पहले आया भी है, जो स्पेशल एग्जाम होता है ऑब्जेक्टिव जिसमें दस क्वेश्चन रहता है उसी में आया था यह क्वेश्चन। तो आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? डॉक्टर राजकुमार वर्मा को कहा जाता है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। बीस देखिए, प्रेम योगिनी एकांकी किस युग की रचना है? देखिए यह क्या है, एकांकी है। प्रेम योगिनी क्या है, एकांकी है। किस युग की रचना है? तो भारतेंदु युग की रचना है। इक्कीस देखिए, कारवा एकांकी किसकी कृति है? कारवा क्या है दोस्तों? यह एकांकी है। किसकी कृति है? भुवनेश्वर प्रसाद की। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर देखिए कह रहा है, निम्न में से प्रतीकात्मक एकांकीकारों में प्रमुख कौन है? तो कौन है दोस्तों? यह जो है भुवनेश्वर है। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। निम्न में से प्रतीकात्मक एकांकीकारों के प्रमुख कौन है? तो भुवनेश्वर है। अगला क्वेश्चन तेईस देखिए कह रहा है, बहू की विदा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन या किस तरफ, यानी बहू की विदा क्या है? यह एकांकी है। किसकी है? तो विनोद रस्तोगी का है, यानी विनोद रस्तोगी द्वारा बहू की विदा लिखा गया है। यह क्या है? एकांकी है। चौबीस देखिए, एकांकी सामान्यतः कितने समय की होनी चाहिए? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यानी यह जो है कितने समय की होनी चाहिए? तो तीस से पैंतालीस मिनट की होनी चाहिए। एकांकी कम से कम तीस से पैंतालीस मिनट तक का होना चाहिए। देखिए दोस्तों पच्चीस नंबर क्वेश्चन, सूखी डाली एकांकी किसकी है? तो सूखी डाली एकांकी जो है उपेंद्र नाथ अशोक का है। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। देखिए दोस्तों पच्चीस क्वेश्चन हो चुका है, इसके बाद पच्चीस क्वेश्चन और कराएंगे। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। छब्बीस देखिए कह रहा है मिट्टी का शेर एकांकी। देखिए मिट्टी का शेर क्या है? यह एक प्रकार की एकांकी है, सिर्फ इसमें एकांकी क्वेश्चन मिलेगा दोस्तों। तो मिट्टी का शेर जो है एकांकी किसकी रचना है? तो गंगा प्रसाद की श्रीवास्तव, यानी गंगा प्रसाद श्रीवास्तव की रचना है मिट्टी का शेर। यह क्या है? एकांकी है। सत्ताईस देखिए कह रहा है विकास सॉरी विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी एकांकी साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? तो विकास क्रम के दृष्टि से दोस्तों हिंदी साहित्य के कितने भागों में बांटा गया? तो चार भागों में बांटा गया है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस देखिए कह रहा है अट्ठाईस नंबर, चरवाहे एकांकी किसकी है? तो चरवाहे एकांकी जो है उपेंद्र अशोक की है। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलिए उनतीस नंबर पर चलते हैं। कह रहा है डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी एकांकी के विषय के श्रेय किसे दिया है? तो यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र की बात कर रहा है, यानी डॉक्टर नगेंद्र जो थे हिंदी एकांकी के विषय के श्रेय किसे दिया है? तो जयशंकर प्रसाद को। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन तीस देखिए, चारू मित्रा किसकी एकांकी है? तो चारू मित्रा जो है यह क्या है? एक प्रकार की एकांकी है। किसकी है? तो राजकुमार वर्मा की। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन इकतीस देखिए, तांबे के कीड़े एकांकी किसकी है? देखिए ये तांबे के कीड़े क्या है, यह एक प्रकार की एकांकी है, किसकी है? तो भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र का है। बत्तीस देखिए, शिक्षादान किस विधा की रचना है? तो शिक्षादान जो है यह एकांकी है। शिक्षादान क्या है? यह एक एकांकी है जो भुवनेश्वर प्रसाद द्वारा लिखा गया है। तैंतीस देखिए करा है, बीस कन्या एकांकी किसकी है? तो बीस कन्या जो है क्या है, यह एक प्रकार की एकांकी है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो गोविंद बल्लभ पंत के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन चौंतीस देखिए, हंस का यानी हंस का यह क्या है, एक प्रकार की एकांकी है। एकांकी विशेषांक कब प्रकाशित हुआ था? तो हंस का एकांकी विशेषांक जो है अठारह सौ पचहत्तर में प्रकाशित हुआ था। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पैंतीस देखिए, पैंतीस करा है, रंग मंच पर अभिनय द्वारा प्रस्तुत करने की दृष्टि से लिखी एक अंक वाली रचना क्या है? तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एकांकी कहते हैं। यानी रंगमंच पर अभिनय द्वारा प्रस्तुत करने की दृष्टि से लिखी गई एक अंक, एक अंक वाली रचना होती है दोस्तों एकांकी। यह एक अंक में खत्म हो जाता है एकांकी। नाटक में बहुत अंक रहता है लेकिन एकांकी में सिर्फ एक अंक है, इसलिए पढ़ा है एकांकी। छत्तीस देखिए, केशवदास के पिता का क्या नाम था? तो केशवदास के पिता का नाम जो था दोस्तों काशीनाथ था। करेक्ट आंसर आपका इसमें सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सत्तर सैंतीस, रामचंद्रिका की रचना कब हुई थी? तो रामचंद्रिका की जो रचना हुई थी सोलह सौ एक ईस्वी में हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन, और देखिए रामचंद्रिका जो है सोलह सौ एक ईस्वी में किसके द्वारा, केशवदास द्वारा रचना किया गया था। सैंतीस का। अड़तीस देखिए कह रहा है केशवदास जी कौन सी जाति के थे? तो यह जो केशवदास जी थे ब्राह्मण जाति के थे। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन उनतालीस देखिए कह रहा है वीर सिंह देश चरित्र किसकी रचना है? तो यह जो है केशवदास की रचना है। यहाँ पर देखिए रचना है कि वीर सहित देश चरित्र जो है क्या है, एक प्रकार की रचना है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो केशवदास के द्वारा लिखा गया है। चालीस देखिए कह रहा है केशवदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों केशवदास का जो जन्म हुआ था ओरछा में हुआ था। करेक्ट आंसर आपका बी सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इकतालीस। देखिए दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। तो इकतालीस देखिए कह रहा है केशवदास ने रस विवेचन के लिए किस कृति की रचना की थी? तो इकतालीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रसिक प्रिय। इकतालीस का आपका बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए बयालीस पर चलते हैं।
देखिए दोस्तों, पंद्रह से लगभग पंद्रह बीस मिनट का होता है, पंद्रह से सोलह मिनट का वीडियो होता है, पंद्रह मिनट से भी कम, जिसमें पचास क्वेश्चन हम पूरा आपको लोग कराते हैं, तब भी आप लोग वीडियो नहीं देख पाते हैं। तो और क्या, अब आप लोगों का एग्जाम है और आप लोग वीडियो नहीं देखते हैं, तो अब हम क्या कर सकते हैं, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो करा रहे हैं, मॉडल पेपर से बेहतर है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, यह हमेशा बात याद रखिएगा। मॉडल पेपर तो सिर्फ नाम का मॉडल पेपर है। बयालीस देखिए करा, केशव दास का जन्म किस सन में हुआ था? तो केशव दास का जन्म जो हुआ था सत्रह सौ पचास में हुई थी। करेक्ट आंसर आपका भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन तैंतालीस देखिए, कह रहा है निम्न रतनबावनी किसकी कृति है? तो यह निम्नलिखित में से यहाँ पूछा रतनबावली किसकी रचना है? तो रतनबावली जो है केशव दास की रचना है। करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा। चौवालीस देखिए कह रहा है विज्ञान गीता की रचना किस सन में हुई थी? यह केशव दास के द्वारा विज्ञान गीता की रचना की गई थी। कब की गई थी? तो सोलह सौ एक ईस्वी में की गई थी। पैंतालीस देखिए, केशव दास जी हृदयहीन कवि हैं किसने कहा था? तो रामचंद्र शुक्ल है। देखिए रामचंद्र शुक्ल जो है यह सबसे आलोचक कवि भी माने जाते हैं, रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन देखिए छियालीस, घनानंद की कितनी रचनाएं प्राप्त हुई है? तो घनानंद की जो है पांच रचनाएं प्राप्त हुई है। करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सैंतालीस देखिए कह रहा है डॉक्टर नागेंद्र ने घनानंद के पदों की संख्या कितनी मानी है? यहाँ पर डॉक्टर नागेंद्र की बात हो रहा है, तो डॉक्टर नागेंद्र ने घनानंद के पदों की संख्या कितनी मानी है? तो एक हजार संतावन मानी है। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। अड़तालीस देखिए, यह सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ब्रज व्यवहार किसकी रचना है? तो ब्रज व्यवहार जो है घनानंद की रचना है। करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद दोस्तों पचास क्वेश्चन और कराएंगे। उनचास देखिए करा है, अरे वीर पौने सबे ओन गौन बीरी, पंक्ति में गौन का शब्दार्थ क्या है? तो गौन का मतलब होता है गमन करना, यानी करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। यह लास्ट क्वेश्चन है। देखिए तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तो देखिए पचास नंबर करा है, भावना प्रकाश किसकी कृति है? तो भावना प्रकाश जो है यह घनानंद की कृति है। करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद पचास क्वेश्चन और कराएंगे। देखिए यह पचास क्वेश्चन इसके बाद और करा देंगे हम। तो कैसा लगे वीडियो, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।